करवा चोथ वाले दिन किसी से ना तो जगड़ा करना चाहिए, ना ज़्यादा बातें करनी चाहिए, जहां तक है मोन रहना चाहिए, अगर मोन रह सकती है तो उतना ही बोलना चाहिए ज़्यादा नहीं, तो जो करवा चोथ का भर्त रखते हैं, इसमें पती की दीरगायू की क सामना से पतिन यां बर्त करती ऑर उसमें गंद कई जी की पुझा होती है शंकर पारवती की पुझा होती है और पती की दीर आयूका लिए पत्नियां बर्त करती करवाचौ सिसर यह निराहार बर्त वता है कुछ Daar viene हो नहीं जाता है और साम को जब चंद्रमा निकल याता है उसमें चंद्रमा को अर्ग दे करके और वो बृत का पारण करती है उसमें पर जल पीती है और फिर भोजन करती है अपनी पती को पहले भोजन खिला करके उसके बाद में स्वेम भोजन करती है अगर उस दिन बादल हो चांद ना आए तो क्या करना चाहिए इसके बारे पर अप्टान करते हैं देखे एक पैसे तो चंदरमा का समय होता है साम को 9 सवानों के करीवन चंदरमा निकल याता है उस दिन अगर परिस्तिती बस नहीं दिखता है तो समय के अंसार भी करते हैं पर यह है कि अगर 9 बजे नहीं दिखाई देगा तो चंदरमा 10-11 बजे तक नजर आ जाते हैं ऐसा बहुत ही कम होता है कि चंद्रमा नजर ना आये और चंद्रमा जरूर नजर आता है सभी को और सभी की मंगल कामना के लिए गड़ पती जी का बर्त करके और चंद्रमा को अर्ग दे करके तब ही भोजन किया जाता है कर्वा एक मिट्टी का बटन होता है जैसे गड़वी होती है उस प्रिकार का होता उसमें एक छेक होता है और उसी के दवारा उसमें जल भरके पहले कथा सुमती है इस तरियां सभी और जल रके मीठा देखिए करवा चोथ वाले दिन किसी से ना तो जगड़ा करना चाहिए ना ज्यादा बातें करनी चाहिए जहां तक है मौन रहना चाहिए अगर मौन रह सकती है तो उतना ही बोलना चाहिए ज़ादा नहीं और सुबे इस्नान करने के बाद में गड़पती के मंदिर में पुजन करती है माता पारवती की पुजा करती है, शिंगार का समान चढ़ाती है और शंकर जी की बीपुजा की जाती है क्योंकि संकर पारवती का ऐसे देपता हैं जो इस तरी को मन इच्छा की अंसार बरदान देते हैं और गड़पती भी सबसे जल्दी परसंद होने वाले हैं उस दिन उनकी पूजा की जाती है और कथा सुनने के बाद ही वो चंद्रमा को अर्ग देती हैं और भोजन करती है पुनी करवा जो ने एक सर्गी पंजाब में खास करके सर्गी का काफी महत्तव है सर्गी क्या है अगर सास ना हो तो फिर क्या करना चाहिए उसके बाद दर जाने है देखो सर्गी का उसमें बोजन का ही सामान होता है उसमें गन्ने के चोटे चोटे टुकड़े होते हैं यानि गन्ना जो है गड़पती जी को प्रिये है और सरगी उसमें मठी होती हैं और मिठाई होती है फल होते हैं और शिंगार का शामान यह सबसे पहले गौर्जा मा के मंदिर में जाकर उनको चड़ा करके उनके निमित निकालके और फिर शुबह यानि वह अलप अहार फल वगएरा ग्रहन कर लेती हैं अपनी सास की आग्या स क्योंकि सास हो या पती हो या कोई भी है उनकी आग्या से बेट सुबह यहां पंजाब में केवल ऐसी रीते हैं कि सुबह सुबह वो भोजन कर लेती हैं सरगी का मिष्टान दूद के साथ में वो खा लेती है तो पंड़ी करवा चोट में छलनी का क्या महत्तब है कि चलनी का चलनी का तो ऐसा है कि जब चंद्रमा को देखते हैं तो चलनी के द्वारा देखा जाता है इसमें एक कथा भी आती है उसके अंसार चलनी से चंद्रमा जो नजर आता है और पती को भी उसी चलनी में से दीपक दिखा करके चलनी में रख रखके फिर पती को देखकर के चंद पलब बहनए पन्जाब में और करें चलनी की ऐसी पंड़ाँ नहीं है पन्जाब कि अध्यू अधीर नहीं है रात को भोजन करने के बाद सुबह न वो चाय पीती है न पानी पीती है और सुबह इस्टान के बाद में अपना भजन करती है इस्टान के बाद में कथा सुनती है पूजा करती है और उसके बाद जब चंद्रमा निकल आता है तो चंद्रमा को अरग देने के बाद में ही पती पर लिए उसके पूज़ा का लिए इस लिए दिखाने का चंदरमा को अर्ग देने का उनकी पूजा का फल है जो की जाती है वो चल्नी में रखंगत狂 रख लेती है इसके दौरा अर्ग दिया जाता है क्बान के जो सब्सक्रारा आ रहा है इसको जो कर वा चो नहीं यह इसको बथा दोस नहीं है यह पूरे दिन शुबह है तो इस दिन बर्त करने में कोई दोस नहीं है कई बार ऐसा होता है कि जो द्यापन करते हैं अपने सास के नमित जैसे मंस्के देती हैं जो नव विवायत जोड़ा होते हैं जिसकी पहली बार साधी होती है वो अपनी सास के लिए सामान दिया जाता है सास नहीं है जैसे मानो कोई बे सकता है अगर सास नहीं है तो पंडे जी एक बार फिर पताएंगे कि और से पंजाम में और से खर्वाचोज को बढ़ते रख रहा हो तो कहता रखते हैं तो बाहर भी देखिए यहां पर जो रखती हैं तो बहुत सुबह यानि चार-पांच बजे पर ही सुबह अल पहार कर लेती हैं बोजन कर लेती हैं वो है फैनिया जो होती हैं शेमिये वो दूद में डालके खा लेती हैं परोंटी भी खा लेती हैं तो यहां पर भोजन कर लेती हैं बोजन करने के बाद में फिर सो जाती हैं सुबह सुबह जगने के बाद में वो यह भोजन करके फिर सो जाती हैं उसके बाद में फिर जग क में खाती है कि बाहर कही नहीं अगोई भी नहीं करती है कि जो यहां पर इसी पर्था चलियाए क्योंकि सास्त्र के अंसार भी और जो लोग पर्था है यह लोगा सार रहें कि विवखार में यह उता जहां जैसा है उसके नशारी कि शाल सुनती हैं और उसके बाद में फिर वह देती है सामें दिनुए कुछ नहीं खाती पीती हैं वह इनका घुब अलमी फिर निकलने से पूर अस्थ तक रहता है उसमें जल्बी नहीं पीती है कुछ नहीं खाती पीती पूर जो जादातर और दूसरी जगह पर उल रात को यानिएенный को जब बारहे के बजने के बाद में दूसरा दिन माना जाता है उसके बात में कुछ खाती की नहीं है और जब तक चंदरमा में निकले आएगा खंदरमा को अरग नहीं दे देंगी उसके में खाती पीती हैं यह ऐसी यहां की बोड़ है